जोहार साथियों, नमस्कार। एक नए विषय पर आपके समक्ष हूँ। हम सभी को पता है कि 1 सितंबर 2022 को पूरे राज्य कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन बहाल की गई। वित्त विभाग ने बहुत ही आ, कम समय में लगभग सवा लाख कर्मचारियों का जीपीएफ खाता खोल दिया। लेकिन एक वास्तविकता है जिससे आपको आज हम रूबरू कराएंगे। एक सितंबर 2022 के बाद लगभग 700 से 800 कर्मचारी सेवानिवृत्त हुए हैं जिनके पास जीपीएफ नंबर है, और उससे पहले भी लगभग 1300 कर्मचारी सेवानिवृत्त हुए जो 10 साल के सेवा के बाद सेवानिवृत्त हुए हैं। तो आप लगभग 2000 कर्मचारी ऐसे हैं जो पुरानी पेंशन के योग्य हैं, लेकिन अभी तक किसी को पेंशन मिला नहीं है। हम सब जीपीएफ खाता मिलने से बहुत ही खुश हो गए कि अब तो पेंशन हमें मिल गया। पेंशन का राह अभी भी थोड़ा कठिन है। इस भ्रम में हम न रहें कि जीपीएफ खाता मतलब पेंशन। निश्चित तौर पर जीपीएफ जो है खाता खुलना, nps का कटौती जो है वह बंद होना, यह पुरानी पेंशन बहाली के जो एक उद्देश्य था उसमें एक मील का पत्थर ज़रूर है, लेकिन मंजिल यह नहीं है। हम ऐसा देख रहे हैं कि आम कर्मचारियों में यह भाव उत्पन्न हो गया है कि अब तो हम पुरानी पेंशन ले चुके हैं। लेकिन अगर आप इस भ्रम में हैं तो आपको उन 2000 कर्मचारियों के बारे में सोचनी चाहिए जो पुरानी पेंशन के इंतज़ार में हैं। अभी तक झारखंड में एक भी कर्मचारी को पुरानी पेंशन नहीं मिला है। यह बात सरकार को लेकर के नकारात्मक भाव से नहीं कही जा रही है। वास्तविकता यह है कि पुरानी पेंशन प्रदान करने की जो प्रक्रिया और दिशा निर्देश है वह अभी तक राज्य सरकार ने जारी नहीं किया है, और बिना प्रक्रिया निर्धारित किए, बिना दिशा निर्देश के लोग सरकार का अंशदान वापस कैसे करेंगे। और उससे भी पहले जो एक बड़ा सवाल है कि सरकार का अंशदान ब्याज सहित कितना है, यह तो अभी पता ही नहीं चलेगा। तो सरकार का अंशदान कितना है, उसे किस माध्यम से जमा किया जाएगा, किस हेड में जमा किया जाएगा, और फिर जो nps से ओपीएस में जो कर्मचारी आए हैं वो किस प्रक्रिया के तहत पुरानी पेंशन के लिए अप्लाई करेंगे। जब तक इन बातों को लेकर के स्पष्ट गाइडलाइन जो है सरकार के द्वारा जारी नहीं कर दिया जाता, तब तक जो सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं, जो nps से ओपीएस में जाकर सेवानिवृत्त हुए हैं, या फिर जो राज्य सरकार का निर्णय है कि पुरानी पेंशन लागू होने से पहले भी जो nps कर्मचारी सेवानिवृत्त हुए हैं जिनकी सेवा अवधि 10 साल से ऊपर है, उन सबको पुरानी पेंशन तब तक नहीं दिया जा सकता जब तक दिशा निर्देश जारी नहीं हो जाता है। वर्तमान स्थिति को लेकर के आप जानना चाहेंगे कि आखिर सरकार इतना विलंब क्यों हुआ, एक साल लगभग होने को है। तो वर्तमान स्थिति यह है कि वित्त विभाग ने दिशा निर्देश को लेकर के लगभग चार से पाँच महीना उन्होंने वर्कआउट किया। इस पर कई तरह के जो इसमें कंडीशंस हैं, अलग-अलग स्थिति है। कोई सेवानिवृत्त हो चुका है, अपना पैसा निकाल चुका है, कोई सेवानिवृत्त होने के बाद भी अभी तक पैसा निकाला नहीं है जो nps का पैसा है। कुछ लोग जो है सेवानिवृत्त होने के बाद डेथ कर गए हैं, कुछ लोग लागू होने से पहले सेवानिवृत्त हुए हैं, कुछ लोग लागू होने के बाद सेवानिवृत्त हुए हैं। कुछ ऐसी भी परिस्थितियां हैं कि लागू होने के बाद वह nps या ओपीएस का विकल्प चयन नहीं कर पाए और सेवानिवृत्त हो गए। तो अलग-अलग परिस्थिति है, सभी परिस्थितियों का समाधान क्या होगा, उसके रास्ते क्या होंगे, कैसे वो फॉर्म अप्लाई करेगा पेंशन के लिए, कैसे सरकार का अंशदान जमा करेगा, किस हेड में जमा करेगा। और यह राज्य सरकार के पास भी डेटाबेस नहीं होता है कि भाई जो सरकार का अंशदान ब्याज सहित कितना है, कर्मचारी का अंशदान ब्याज सहित कितना है। यह एनएसडीएल का मामला है, तो एनएसडीएल से डेटा कैसे एक्सेस किया जाएगा, ये बहुत सारी जटिल समस्याएं थी जिसको सॉर्ट आउट करके वित्त विभाग आगे बढ़ा। लेकिन पिछले दो कैबिनेट हो चुके हैं, फाइल कैबिनेट में गया हुआ था, अभी तक निकला नहीं, और दिशा निर्देश नहीं निकलने से थोड़ी सी मायूसी है सेवानिवृत्त कर्मियों में। देखिए, एक बात तो हमें मानना पड़ेगा कि राज्य का मुखिया माननीय हेमंत सोरेन का जो संवेदनशीलता है, इस संवेदनशीलता के बिना पुरानी पेंशन बहाली संभव नहीं था। लेकिन माँ भी बच्चे को तभी दूध पिलाती है जब वह रोता है। कर्मचारियों ने मांग की, पूरी ताकत लगाया, फिर सरकार तक आपकी बातें पहुंची और पुरानी पेंशन बहाल हुआ। वैसे ही गाइडलाइन को लेकर के भी अगर हम सोच रहे हैं कि हम घर में सोए रहें और सरकार अपने से सब कुछ कर देगी तो हम भ्रम में हैं। हमें थोड़ा सा गंभीरता से इस विषय पर सोचना चाहिए। इसी को लेकर के राज्य कार्यकारिणी ने अपनी बैठक में यह निर्णय लिया है कि 25 जुलाई यानी मंगलवार के दिन राज्य के समस्त कर्मचारी एक बैच लगाकर जिसमें लिखा हुआ रहेगा गाइडलाइन फॉर PPO. PPO मतलब पेंशन पेमेंट ऑर्डर, जो पेंशन के लिए जो एजी ऑफिस से जो पेमेंट ऑर्डर जो मिलता है उसके बाद से पेंशन शुरू होता है। तो पेंशन पेमेंट ऑर्डर के लिए गाइडलाइन जारी कराने को लेकर के एक कैंपेन हम लोग चलाएंगे। सकारात्मक रुख के साथ यह कैंपेन चलाई जाएगी और हैशटैग इसका रहेगा hashtag guideline for pension payment order, यानी कि गाइडलाइन फॉर PPO. यह बैच लगा करके उस बैच में एक स्लोगन भी रहेगा कि सेवानिवृत्त कर्मी कर रहे हैं पेंशन का इंतज़ार, PPO का दिशा निर्देश जारी करो सरकार। एक कैंपेन हम लोग चलाएं। राज्य का हमें उम्मीद है कि एक एक जो nps कर्मचारी इसमें अपनी भूमिका ज़रूर निभाएंगे, क्योंकि ये मामला केवल सेवानिवृत्त कर्मचारियों को लेकर नहीं है। अगर अब तक सेवानिवृत्त कर्मचारी को पुरानी पेंशन प्रदान करने का दिशा निर्देश नहीं जारी हुआ है, मतलब उन्हें पेंशन नहीं मिला है, तो कल अगर हम सेवानिवृत्त होंगे तो हमें पेंशन कैसे मिलेगा? बिना दिशा निर्देश के हमें भी पुरानी पेंशन नहीं मिल पाएगा। इसलिए यह मांग एक एक कर्मचारी का है जो nps से ओपीएस में आए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब मिलकर कल यानी 25 जुलाई को गाइडलाइन फॉर PPO जो कैंपेन है उस कैंपेन को सफल बनाएंगे। और जो बैच है उसके लिए आप इंतज़ार नहीं करेंगे कि हमको कोई ला करके दे तो अब हम लगाएं। यह आपका लड़ाई है, यह आपका संघर्ष है, आपको किसी पर निर्भर नहीं होना चाहिए। आपको सोशल मीडिया के माध्यम से, किसी भी माध्यम से आपको उपलब्ध हुआ है आप प्रिंट निकाल लीजिए, नहीं उपलब्ध हुआ है तो अपने जिला कमेटी से आप मांगिए कि हमें व्हाट्सअप कर दीजिए, हम प्रिंट निकाल लेंगे। बहुत ही सिंपल है, आप प्रिंट निकालिए, उसको काट लीजिए और अपने पैकेट के सामने या पिन लगा करके अपने कपड़े के ऊपर आप उसको लगाएं, दिन भर उसको वही लगा करके ड्यूटी करेंगे। और जो एक फ़ोटो लेकर के, सेल्फी लेकर के या फिर ग्रुप फ़ोटो लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी को और कैबिनेट मिनिस्टर्स को टैग करते हुए PPO के लिए दिशा निर्देश जारी करने का आग्रह करेंगे। बस इसी अपील के साथ आप सभी का धन्यवाद। जोहार।